हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं इसके बाद पालिका ध्यक्ष के निर्वोचिन की प्रक्रिया में भाजपा की ओर से मगंदान चारण वर कॉंग्रिस की ओर से भवनीश बारोट ने नामांकन दाखिल किया इसके बाद सुबह 10 बचे से दुपहर 2 बजे तक मदान प्रक्रिया शुरू गई पहले शेत्र विधायक जकसी राम कूली पालिका पहुँचे इसके बाद चेर्मेन के प्रत्याइशी मगंदान चारण 2 पारशदों के साथ पहुँचे तीनों ने मद्दान किया इसके बाद भाजपा के नव निर्वोचित पारशद पर निर्दलिय पारशद एक के बाद एक पालिका पहुँचे जहां उनोंने मद्दान किया इसके बाद कॉंग्रेस के 11 निर्वोचित पार्षदों ने मद्दान किया सफ़र रननीती के चलते भाजपा ने जहां कॉंग्रेस में सेन माल दी जिसके चलते 4 कॉंग्रेस पार्षदों ने क्रॉस मद्दान किया वहीं विजय हुए आठो निर्दलिय को अपने पक्ष में करने में सफ़र रही मत करना में भाजपा प्रत्याईशी के पक्ष में 33 मत पड़े वहीं कॉंग्रेस प्रत्याईशी के पक्ष में 7 मत पड़े इसना 26 मतों के अंतर से भाजपा के प्रत्याईशी चारण को निर्वोचित होशित किया गया पालिका अतक्ष निर्वोचन के तहट निर्धारित समय के कुछ देर बाद खाजपा के मगंदान चारण रवी शर्मा वो चंदर शेखा पालिका पहुँचे जहां उन्होंने मद्दान किया इसके बाद निर्दलिय पारशप किरन रहकर वो विक्रम नेपालिका पहुँचकर मद्दान किया कुछ देर बाद दिपिका राव सुरेखा मोदी वो गिजानजली ने मद्दान किया इसके बाद गायतरी देवी, रमेश, वेशनव, फुश्पा सेन, नीरत शर्मा ने मद्दान किया कुछ देर बाद ही कॉंग्रेस की 11 पारशप नर्सिंग, कायम खानी, अंजली जोशी, कांतिलार परिहार, जितेंडर बंजारा, सुरेश बंजारा, शम्शान अली अबासी, सुमिक जोशी, वीना परिहार, कैलाश माली, साक्षी सक्सेनी, भगमीश बारोट ने मद्दान कि मद्दान के बाद सभी नव निर्वोचित पारशित बहार निकल गए, जहां से उन्हें सुरक्षित स्तान पर ले जाया गया, मद्दान के ततकाल बात मदगणना हुई, इसमें भाजपा की पक्ष में 33 वा कॉंग्रेस की पक्ष में 7 मत मिले, इस पर भाजपा के मगंदा अ चारण को 26 मतों से पालिका अध्यक्ष ने वोचित गूशित किया गया, इस अफसर पर चुना प्रभारी बासुदेव देवनानी, संप्रभारी मनोहन चौधरी, विधायक जक्सी राम कोली, सुरेश कोठारी, भाजपा जिला अध्यक्ष नारायन पुरोहित, पूर्व जि अध्यक्तिक दलों के पदद्धिकारी वा कारिकरता महजूद थे, जागरुक टिवी के लिए आबुरोट से मनोच शरस्यकी रिपोर्ट